बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपनी lecture series on the subject of strategic management by Fred R David. हम चैप्टर नंबर 6 को कंटिन्यू कर रहे थे, जिसमें हमने डिफरेंट मैचिंग स्टेज के मैट्रिसेस को बनाना सीखना स्टार्ट किया था। लास्ट लेक्चर में हमने बात की थी अबाउट the SWOT matrix और हम उसको कैसे डेवलप करते हैं, SWOT उन किन डायमेंशंस के ऊपर आपको डाटा प्रोवाइड करता है। अभी के लिए हम जो अपनी मैचिंग स्टेज जिसको इस चैप्टर के लिए कंटिन्यू कर रहे थे, उसमें एक और मैट्रिक्स को देखते हैं जिसका नाम है space matrix. Space stands for strategic position and action evaluation matrix. So let's see ये स्पेस, जैसे चार वर्ड्स आपको इसमें नजर आ रहे हैं, strategic position and action evaluation, ये किन बेसिस के ऊपर आपको बनता हुआ नजर आता है। स्पेस में जो फैक्टर्स आपको नजर आते हैं वहां पे दो फैक्टर्स हैं। पहला फैक्टर जिसके ऊपर हम बात करते हैं वो है इंटरनल स्ट्रेटेजिक पोजीशन। दूसरा फैक्टर जो होगा हमारा वो है एक्सटर्नल स्ट्रेटेजिक पोजीशन। यहाँ पे हम जो internal strategic position, as you already know कि इंटरनल से मुराद वो फैक्टर्स होते हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल में होते हैं और विद इन the organisation होते हैं। उसमें जिस चीज को हम मेजर कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं वो क्या बनती है, फाइनेंशियल स्ट्रेंथ। दूसरा जो फैक्टर इंटरनल के कॉन्टेक्स्ट और कंट्रोलेबल में आएगा वो है हमारा Competitive advantage. सो हम इन दोनों फैक्टर्स को कंसिडर करने की कोशिश करेंगे कि हमारी फाइनेंशियल पोजीशंस क्या बनती हैं कंपनी की और then competitive advantage क्या बनता है। और ये दोनों फैक्टर्स जो कैलकुलेट किए जाएंगे, ये डिफरेंट इंटरनल जो फैक्टर्स हैं उनके डाटे को हम लेते हैं और फिर इसको क्रिएट करने की कोशिश करते हैं। Then जो दूसरा हमारे पास फैक्टर आता था वो एक्सटर्नल था, और एक्सटर्नल को याद कराते जाते हैं। External factors are those which are outside the organization and not in organization's control. यहाँ पे जिसको हम कैलकुलेट करने जा रहे हैं जिस एक फैक्टर को, वो है एनवायरमेंटल स्टेबिलिटी, और दूसरा फैक्टर जो हमारे पास आता है वो क्या है, that is industry strength. अब यहाँ पे हम इसके थोड़े से प्रोसेस की तरफ चलते हैं और फिर वापस आपको मैं इसी स्लाइड के ऊपर लेकर आऊंगा कि किन फोर्सेस को हम कंसिडर करेंगे इनको कैलकुलेट करते हुए। सो यहाँ पे एक आपको क्या नजर आ रहा है, ये SPACE Matrix बना हुआ नजर आ रहा है। ये कैसे बनेगा इसकी थोड़ी सी डिटेल में चलते हैं। पहले थोड़ा सा यहाँ के ऊपर हम देखते जाते हैं इसके डिफरेंट स्टेप्स को।
Steps required to develop a space matrix वो क्या है? पहला स्टेप जो हमारा रिलेट करता है, select a set of variables to define internal factor. कौन सा आ गया जी? Financial position. चलिए मैं आपके हिंट के लिए यहाँ पे INT लिख लेता हूँ, इंटरनल। दूसरा कंट्रोलेबल फैक्टर आ गया कंपेटिटिव पोजीशन, ये भी कौन सा फैक्टर है? ये इंटरनल फैक्टर है। Then आपकी स्टेबिलिटी पोजीशन, ये आपका एक्सटर्नल ई लिख देते हैं, और आपकी इंडस्ट्री पोजीशन, ये भी आपका एक एक्सटर्नल फैक्टर है। ये हमने आइडेंटिफाई कर लिए। Then दूसरे स्टेप को बता के फिर मैं आपको वापस पहले स्टेप की क्रिएशन की तरफ लेकर आता हूँ, शायद आपके लिए बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी। अब हमने इसको एक न्यूमेरिकल वैल्यू देनी है। न्यूमेरिकल वैल्यू किस चीज के ऊपर? ये एक मेजरमेंट स्केल आ गया जो कि रेंज बनती है +1 से +7 तक। अभी न्यूमेरिकल वैल्यू +1 पे है तो क्या बता रही है, +7 पे है तो क्या बता रही है। +1 is numerical value for the worst and 7 is value for the best. और ये हम किसको दे रहे हैं? ईच वेरिएबल को दे रहे हैं जो कि मिल के क्या बनाता है। यानी फाइनेंशियल पोजीशन में आपको कई और वेरिएबल्स मिल के फाइनेंशियल पोजीशन बनाएंगे। इसी तरह से अगर हम इंडस्ट्री पोजीशन की बात करते हैं तो वो भी कई जो हमारे पास फैक्टर्स हैं उनको मिलके बनाएंगे। और then assign a numerical value ranging from -1 to -7। और यहाँ पर -1 और -7 की रीजंस भी मैं आपको बताता चलूंगा, पहले इसको एक दफा समझ लेते हैं। -1 is the best and -7 is the worst to the each variable that make up the SP। SP stands for stability position जो एक्सटर्नल था, और CP competitive position था जो कि इंटरनल थी। अब इसको मैं थोड़ा सा आपको क्लियर करता जाता हूँ कि हम जब भी किसी चीज़ को एनालाइज कर रहे होते हैं तो हम कुछ इस तरह से कुछ बाज़ औक़ात दो लाइनें लगाते हैं। ये हमारे पास क्या आ गया वर्टिकल, और ये हमारे पास क्या आ गया हॉरिजॉन्टल। अब हॉरिजॉन्टल पे आपको क्या नजर आता है? एक्स एक्सिस, और वर्टिकल के ऊपर आपको क्या नजर आता है? वाई एक्सिस। अगर इसको मैं यहाँ पर ड्रॉ करूं तो ये वाई एक्सिस बन गया और ये एक्स एक्सिस बन गया। इस डायग्राम को अगर हम ऐसे ही बनाने चाहते हैं तो हमारे पास ये वाई एक्सिस को अगर मैं वैसे ही ये जी हमें पता लगा था 1 से 7 तक हमने देना है, तो 1 2 3 4 5 6 और ये 7 तक हमने कर लिया, तो ये प्लस में रहा। लेकिन इसी को अगर मैं नीचे की तरफ खींचता हूं तो ये 1 2 3 4 5 6 और ये 7 तक वैल्यू की, तो यहाँ पे ये -7 पे चला गया, यहाँ पे ये 0 है और यहाँ पे ये +7 पे चला गया। इसी तरह से एक्स एक्सिस पे अगर हम इसको करते हैं तो ये हमारे पास 7 तक वैल्यू चली गई जो कि +7 है, और यहाँ पे इसी को कंटिन्यू करें तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ गई, -7 वैल्यू। इसका मतलब क्या हुआ, हमें ये नजर आया कि हमने +7 और -7 दोनों वैल्यूज को रखा और माइनस इसी तरह से एक्स एक्सिस पे और इसी तरह से वाई एक्सिस पे। अब अगर आप थोड़ा सा तवज्जो देते हैं स्टेप नंबर 2 के ऊपर, तो +1 से 7 जो है ये वर्स्ट टू बेस्ट है फॉर टू डिफरेंट वेरिएबल्स, और वो किसके लिए हमारे पास आ रहा है, फाइनेंशियल पोजीशन एंड हमारे पास दूसरा वेरिएबल कौन सा आ गया, इंडस्ट्री पोजीशन का। Then हमारे पास दूसरी जो दो डिफरेंट वेरिएबल्स का सेट आया जो कि माइनस पे करेगा। आप देखिए माइनस पे आप कहाँ फॉल करते हैं, यानी ये दो फोर्सेस आपकी यहाँ फॉल करेंगी, और अगर आप प्लस में हैं तो आपकी दो फोर्सेस आपको यहाँ फॉल करती हुई नजर आ रही हैं। सो अभी इसको मैं आपके लिए थोड़ा सा फर्दर यहाँ पर ले आता हूँ। जैसे आपने कहा प्लस पे तो फाइनेंशियल पोजीशन और इंडस्ट्री पोजीशन आपकी इस वाली डायमेंशंस के ऊपर प्लस के ऊपर फॉल की, और then आपकी कंपेटिटिव पोजीशन, और then दूसरा आपका जो फैक्टर था वो आपका ये माइनस की डायमेंशन में आपको फॉल करता हुआ नजर आता है। तो हमने जब भी इसको स्केल के ऊपर +1 to 7 score देना है तो इसी कॉन्टेक्स्ट में हमने इसको देना है। सो अभी वापस आए, सेकंड स्टेप को हमने थोड़ा सा समझा और फिर वापस अब पहले स्टेप पे चले जाते हैं कि हमने जो ये जो वेरिएबल्स दो और दो, यानी दो इंटरनल और दो एक्सटर्नल वेरिएबल्स बनाए हैं, इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे ये देखते हैं जी। यहाँ पर अगर हमने इंटरनल स्ट्रेटेजिक पोजीशन देखी थी तो उसमें फाइनेंशियल पोजीशन और कंपेटिटिव पोजीशन थी, तो there are some guiding principles कि ये जो एक वेरिएबल हमारे पास बन रहा है that is a combination of many other variables. इसका मतलब है इस वेरिएबल को कैलकुलेट करने के लिए कि कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन क्या है, we have to take data from some other statements कह लें या इंफॉर्मेशन बेसिस हमें मिलती हैं। अब फाइनेंशियल पोजीशन को अगर आप मेजर करना चाहते हैं तो आप कैसे बना सकते हैं, जैसे you get data from your different statements, जैसे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट आपकी क्या, आपकी लेवरेज का स्टेटस क्या है, लिक्विडिटी रेशियोज क्या चल रही हैं, आपका वर्किंग कैपिटल क्या है, कैश फ्लोज कैसे चल रहे हैं, आपका इन्वेंट्री टर्नओवर क्या आ रहा है, अर्निंग पर शेयर क्या है और प्राइस अर्निंग रेशियोज क्या है। तो ये डिफरेंट वैल्यूज आपको हेल्प करेंगी कंपनी की ओवरऑल फाइनेंशियल पोजीशन कैलकुलेट करने में। फिर बता देता हूँ कि फाइनेंशियल पोजीशन आपकी क्या है। इसको अगर आप समझते हैं कि it's good तो आप 7 के करीब जाते जाएंगे, और अगर आप समझते हैं कि आपकी फाइनेंशियल पोजीशन इतनी अच्छी नहीं है तो आप 1 के करीब करीब जाते जाएंगे। Then दूसरे हम फैक्टर की तरफ चले जाते हैं। ये क्या है जी, हमारे पास हमारे दूसरा फैक्टर क्या बना, that is our IP. IP stands for our industry position, जो कि एक एक्सटर्नल फैक्टर है। सो इंडस्ट्री पोजीशन को कैसे, इंडस्ट्री हम किसको कहते हैं, जहां पे तमाम फर्म्स मौजूद हैं, यानी उस इंडस्ट्री में ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, प्रॉफिट पोटेंशियल क्या है, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कैसी है, एक्सटेंट ऑफ लेवरेज क्या है, रिसोर्स यूटिलाइजेशन कितनी अच्छी है, easy entry into the market है या नहीं, प्रोडक्टिविटी का लेवल क्या है, हमारी कैपेसिटी यूटिलाइजेशन किस लेवल के ऊपर है। और अगर हम समझते हैं कि इतनी अच्छी इंडस्ट्री पोजीशन नहीं है फर्म की, तो फिर हम उसको एक के करीब यानी वर्स्ट नंबर देते हैं, रैंकिंग दे देते हैं, और अगर उसकी पोजीशन अच्छी है तो हम +7 के करीब करीब जाने की कोशिश करेंगे। इसी तरह से जब हम दूसरे इंटरनल फैक्टर को देखते हैं तो competitive position of the firm को मेजर करने के लिए हम देखते हैं कि हमारा मार्केट शेयर कितना है, हमारी प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, प्रोडक्ट लाइफ साइकिल स्टेज पे हम कहाँ पे खड़े हैं, कस्टमर्स का लॉयल्टी स्टेटस क्या है, हम अपनी कैपेसिटी को कितना यूटिलाइज कर रहे हैं, हमारी technological नो how कितनी है और control over the suppliers and distributors कितना ज़्यादा है। और अगर हमने इसको स्कोर देना है तो रिमेंबर ये वाला स्कोर +1 2 +7 था और ये भी 1 2 7 था, ये -1 2 -7 स्कोर रहेगा और ये भी 1 2 -7 के स्कोर की कैटेगराइजेशन में आएगा। -1 और -7 के अगर हम देखते हैं तो -1 वाज the best, यानी जो ओरिजिन के करीब है, और -7 वाज the worst, जो कि ओरिजिन से दूर बनता है। और इसी तरह से अगर हम स्टेबिलिटी पोजीशन की बात करते हैं तो technological चेंजेस अगर फास्ट एंड स्टेबिलिटी कम होगी, रेट ऑफ इन्फ्लेशन क्या है, डिमांड वेरिएबिलिटी कितनी एग्जिस्ट करती है, price range, barriers to the entry into the market, then competitive pressures क्या है, ease of exit from the market कितनी है, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड प्राइस के कॉन्टेक्स्ट में क्या है और risk involved in the business क्या है। सो इसको यहाँ पे कंक्लूड करते हैं कि हम इन चारों जो वेरिएबल्स हैं उनको मेजर करने के लिए फर्दर सब वेरिएबल्स को यूटिलाइज करते हैं। Okay, if we have got the information तो हम थर्ड स्टेप पे मूव करके compute an average score for FP, CP, IP and SP। अब बुनियादी तौर पे देखिए ना, मैंने हर एक को +1 +7 +1 +7 का स्कोर जो मेरा बनता है वो दिया। अगर मैंने 5 फोर्सेस ली, चले फर्ज करते हैं ये फाइनेंशियल पोजीशन के लिए, और एक में 2 का स्कोर था, एक में 5 था, 4 था, 3 था और एक का 7 था, तो इसी को कैलकुलेट करते हैं। 5 6 7 4 ऐड किया, 11 हो गया, 14 हो गया, 21 हो गया, तो 5 फोर्सेस का एवरेज स्कोर 5 5 4 बार 20, 5 2 बार 10, तो ये 4.2 इसका एवरेज स्कोर। अब इसी तरह से हमने ये स्कोर यहाँ का कैलकुलेट किया, यहाँ का, यहाँ का और यहाँ का। सो ये दो स्कोर आपके पास माइनस में आ रहे हैं और ये दो स्कोर आपके पास किस में आए, प्लस के स्कोर में आए। अब इसी को अगर हम यहाँ पर पेस्ट करते हैं, आपको मैं डायग्राम दिखाता हूँ। तो हमने क्या किया कि डिफरेंट फोर्सेस को, मैं आपके लिए थोड़ा सा इसको शॉर्ट करता हूँ, हमने ये डिफरेंट फोर्सेस जो हैं इसको SPACE Matrix में पुट कर दिया। यहाँ पे फाइनेंशियल पोजीशन आ गई जो कि वाई एक्सिस पे है, और एक्स एक्सिस के ऊपर क्या चला गया जी, दूसरा फैक्टर आ गया, that is SP। इसी तरह से एक्स एक्सिस के ऊपर CP और इंडस्ट्री पोजीशन, ये दोनों चीजें आ गई। अब जो हमारा स्कोर बनता है उसको हमने प्लाट करना है इसी के ऊपर। जस्ट यहां से कुछ स्टेप्स को लेते हैं। ये हो गया plot the average score for these four variables on the appropriate axis in the space matrix। चलें जी, ये देख रहे हैं आपको यहाँ पर, चलें ये तो आपको मेजरमेंट, जैसे ये 4 + 4 है। आप जैसे फाइनेंशियल पोजीशन का ये एक स्कोर था, चलिए मैं वैसे ही करता हूँ आपके लिए कि अगर FP का स्कोर हमारे पास क्या आ गया, 6 आ गया, और SP का स्कोर -4 आ गया, तो 6 जमा -4 बराबर 2, तो हमारा ये y axis का स्कोर कैलकुलेट हो गया। इसी तरह से अगर हम करते हैं IP और CP, ये मैं हाइपोथेटिकली वैसे ही बना रहा हूँ आपके लिए समझाने के लिए। IP का स्कोर हमारा आ गया 7, चलिए 4 कर लेते हैं, और ये स्कोर हमारे पास जो CP का था वो -2 में आ गया, चलिए -3 रख लेते हैं, तो ये स्कोर हमारे पास आ गया 1, और ये x axis का स्कोर है। आप फर्ज करते हैं ये इस डायग्राम को लेते हैं और हम प्लॉट करते हैं आपके लिए। एक्स एक्सिस के ऊपर अगर हमारा स्कोर 1 है तो हम यहाँ पर फॉल करते हैं, और वाई एक्सिस के ऊपर हमारा स्कोर क्या है, 2 में है, तो हम यहाँ पर फॉल करते हैं। तो इसको अगर हम देखें तो ये हमारा पॉइंट हुआ, और हम यहाँ पे ओरिजिन से एक लाइन खींचते हैं, तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम इस क्वाड्रेंट में फॉल कर रहे हैं। अब वैसे ही मैं आपके लिए एक और एग्जांपल बनाता हूँ, जैसे ये -2 और 4 आ गया। 4 इसका किसका स्कोर है जी, आपके वाई एक्सिस का स्कोर है, -2 आपके एक्स एक्सिस का स्कोर है। -2 यहाँ पर बनता है, 4 यहाँ पर बनता है, तो ये आ गया और यहाँ से ये लाइन खींची गई। इसी तरह से अगर -5 और 2 है तो आपके पास -5 एक्स एक्सिस का 1 2 3 4 और 5 यहाँ तक आपका स्कोर आया, और यहाँ पे आपका वाई एक्सिस पे प्लस का स्कोर आपके पास 2 है, ये आया, और यहाँ से अगर हम इसको मिलाते हैं तो हम इस क्वाड्रेंट में फॉल कर रहे हैं। So this is how we are going to develop this Matrix. और अब सवाल आया कि जो हमारा स्कोर आता है वो हमें किसी फोर क्वाड्रेंट्स में से किसी एक क्वाड्रेंट में लेकर जा रहा है। मैं आपके लिए डायग्राम सामने लेकर आता हूँ। अगर आप किसी एक क्वाड्रेंट में गिरते हैं तो फॉर इंस्टेंस इस क्वाड्रेंट में अगर आप गिरते हैं तो आपके पास जो ऑप्शन है वो क्या है, you can opt for certain aggressive strategies. अगर आप इस क्वाड्रेंट में गिर रहे हैं तो कंजर्वेटिव Strategies आपके पास ऑप्शनल चॉइसेस बनती हैं, और अगर आप इस क्वाड्रेंट में गिर रहे हैं तो you might opt for the defensive strategies. और इस लास्ट क्वाड्रेंट में अगर आप फॉल कर रहे हैं तो आपके पास स्ट्रेटेजिक ऑप्शंस में क्या आएगा, competitive strategies. So I hope आपकी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई होगी how to develop a space matrix. If there are still any questions or queries, so you can ask in the comment section and we would be happy to answer those questions. So thank you very much for watching this lecture. Have a nice time. Allah Hafiz.